हेलो विद्यार्थियों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम क्लास टेंथ की first poem dust of snow इसके Central idea पढ़ेंगे और इसको बहुत ही इजी वे में पढ़ेंगे। इसके एक एक अर्थ को समझते चलेंगे, एक एक वर्ड की, और इसको ऐसे ही याद कर लेंगे और एग्जाम में हमें एज इट इज़ लिख देना है। इसमें ना तो कोई मॉडिफिकेशन करना है, ना तो कोई बदलाव करना है। तो चलिए पढ़ते हैं अपनी Central idea को। Dust of snow, डस्ट का मतलब होता है महीन कण, ऑफ स्नो बर्फ़ के, बर्फ़ के महीन कण। ये पोएम किसके द्वारा लिखी गई है? ये लिखी गई है रॉबर्ट फ्रॉस्ट के द्वारा। और चलिए शुरू करते हैं इसकी Central idea को। और जितना पार्ट आपको इसमें दिख रहा है बस आपको इतना ही पार्ट तैयार करना है एग्जाम के लिए। तो central idea dust of snow, ये जो dust of snow है is a beautiful short poem. Beautiful मतलब सुंदर, शॉर्ट पोएम एक छोटी सी कविता है, रिटर्न जो लिखी गई है by Robert Frost. Robert Frost के द्वारा रची गई, लिखी गई एक सबसे सुंदर बहुत ही अच्छी कविता है। दिस पोएम एक्सप्रेसेस, यह जो पोएम है एक्सप्रेस करती है, यह कविता प्रकट करती है द सिग्निफिकेंस, सिग्निफिकेंस का मतलब होता है महत्व, ऑफ स्मॉल थिंग्स, स्मॉल का मतलब छोटी, थिंग्स वाली चीज़ें, तो छोटी चीज़ों के महत्व को ये कविता प्रकट करती है। किस प्रकार से? In changing one's mood, change मतलब होता है बदलना, वंस मूड, मूड का मतलब मिजाज, किसी व्यक्ति के मिजाज को, मनोदशा को बदलने के लिए छोटी छोटी चीज़ें कितना महत्वपूर्ण होती हैं, उसके महत्व को यह कविता दिखाती है। द पोएट, जो कवि था, was in a depressive mood, जो कवि था वो डिप्रेसिव मूड में था, एक उदास, एक बहुत ही परेशान कह सकते हो आप, उस मूड में था, मनोदशा में था। फिर क्या हुआ? फ्रॉम ए हेमलॉक ट्री, एक हेमलॉक के पेड़ से, एक विष वृक्ष के पेड़ से, एक क्रो सेक्स, एक जो कौवा होता है वो सेक्स करता है, हिलाता है, of the dust of snow on the poet, poet पर dust of snow यानी बर्फ़ के जो महीन कण होते हैं उसको सेक्स करता है, यानी हिलाता है, सेक का मतलब होता है हिलाना। और इट चेंजेस, ये चेंज करता है, बदल देता है द पोएट्स मूड, पोएट का जो मूड होता है, पोएट की जो मनोदशा होती है, इससे जब कवि के ऊपर बर्फ़ गिरती है उस पेड़ से, जिस पेड़ के नीचे कवि बैठा होता है या चलता निकलता है, तो इससे उसका मूड जो है वो बदल जाता है। एंड मैक्स हिम हैप्पी, और जो कवि है वो हैप्पी हो जाता है, खुश हो जाता है। फिर क्या है कि ही हैज़ वेस्टेड, उसने वेस्ट कर दिया, नष्ट कर दिया या बर्बाद कर दिया था, a part of his day regretting, एक पार्ट, एक हिस्सा, आप हिज डे, अपने दिन का, अपने दिन का एक हिस्सा रिग्रेट करते हुए, पश्चाताप करते हुए जो कवि था उसने बर्बाद कर दिया था। बट लेकिन नाउ अब he wants to utilize the rest part of the day, अब जो कवि है वो रेस्ट बाकी का जो पार्ट है, जो हिस्सा है ऑफ द डे, दिन का, उसको यूटिलाइज करना चाहता है, उपयोग में लाना चाहता है, क्योंकि अब उसका मूड बदल गया है और बाकी के समय को नष्ट नहीं करना चाहता है। आई होप आप सबको ये अच्छे से समझ में आई होगी। आप इसको वीडियो को पॉज करके आराम से इसको उतार लें और इसी को एग्जाम में याद करके लिख देना है। Thank you so much for watching this video.